नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने Nero Magic चैनल पर। और आप अपनी स्क्रीन पर देख ही रहे होंगे कि इस वीडियो में आप सीखेंगे mathematical operation की ऐसी टेक्निक जो ना आपने कभी सुनी होगी और ना ही कभी देखी होगी। और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं कि आज के बाद आपके दिल से mathematical operation चैप्टर का डर हमेशा के लिए निकल जाएगा। साथियों, ये चैप्टर आप में से काफी लोगों की ऐसी वीकनेस होगी जिसका तोड़ आज तक आपको मिल नहीं पाया। और हम सब जानते हैं कि इस चैप्टर से क्वेश्चन सॉल्व होने में काफी ज्यादा टाइम भी ले लेते हैं और कभी-कभी तो एग्जाम में आप इसके क्वेश्चंस को छोड़ने में ही समझदारी मानते हैं। लेकिन अब आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है। आप यहां इस क्वेश्चन से समझिए जो एग्जाम में पूछा गया। ये आपकी स्क्रीन पर है और आप में से काफी लोग ये सोच रहे होंगे कि इसे तो पूरा सॉल्व करना ही पड़ेगा। लेकिन मेरे प्यारे साथियों, इस तरह के सवालों में आप सबसे पहले ऐसे दो नंबर्स देखेंगे जो आपस में पूरी तरह डिवाइड यानी भाग हो रहे हों। मैं एक बार फिर बोल रहा हूं, ऐसे नंबर्स को देखना है जो पूरी तरह आपस में डिवाइड हो रहे हों। अब आप देखिए कि सवाल में माइनस का मतलब हमें डिवाइड दिया गया है, यानी जो भी हमारा करेक्ट आंसर होगा वो जरूर उन दो नंबर्स को आपस में पूरी तरह भाग कर रहा होगा जिनके बीच माइनस का साइन हो। अब आप अगर ध्यान दें तो यहां सिर्फ एक ही ऑप्शन ऐसा था एग्जाम में जिसमें 30 और 6 के बीच माइनस यानी 30 को 6 पूरी तरह भाग कर सकता था, और इसके अलावा कोई ऐसा ऑप्शन नहीं जिससे साफ हो जाता है कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए ही होगा। हेलो फ्रेंड्स, आप में से जो लोग मुझे नहीं जानते, मेरा नाम नीरो है। मैं काफ़ी सालों से गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन करवा रहा हूं। मेरे स्टूडेंट्स इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जैसे काफ़ी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में पोस्टेड हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। दोस्तों, सबसे पहले आप ये समझिए कि आप अगर SSC, Bank, Railways या इन्हीं से रिलेटेड एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपसे mathematical operation से सिर्फ तीन तरह से ही सवाल पूछे जाते हैं, जहां पहला कहलाता है सब्स्टिट्यूट मेथड, जिनमें इक्वेशन जो दी जाती है उनके वेरिएबल्स में साइन को पुट करना होता है। अब नेक्स्ट देखिए, जो साइन या वेरिएबल इंटरचेंज करके आपसे सवाल पूछ लिए जाते हैं, और लास्ट होता है चारों ऑप्शंस में से करेक्ट इक्वेशन को ढूंढना, जिस तरह का सवाल हमने अभी इस वीडियो के स्टार्टिंग में सॉल्व किया था। चलिए तो अब समझते हैं कि सब्स्टिट्यूट वाले सवालों को कैसे सॉल्व किया जाता है और ऐसे कौन से सवाल होते हैं। साथियों, ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। एक छोटा सवाल आपको कॉन्सेप्ट समझाने के लिए। यहां एक इक्वेशन दी गई है, हमने जिनके बीच के साइन को सवाल के हिसाब से बदलकर सॉल्व करना होगा। लेकिन मेरे प्यारे साथियों, ये सब करने की आपको कोई जरूरत नहीं। आप बस मेरी बात बिल्कुल ध्यान से सुनिए और यहां समझिए।
कि चारों साइन का मतलब सवाल के हिसाब से ये हुआ। अब सबसे पहले तो हम करेक्ट साइन को इक्वेशन में पुट करेंगे, जिससे यहाँ हमें हमारी करेक्ट इक्वेशन मिल गई है। अब आप देखिए और समझिए कि इस इक्वेशन को आप एग्जाम में दो तरह से सॉल्व कर सकते हैं, जिससे आपका आंसर चुटकियों में आपके सामने होगा। पर उससे पहले आप ये जरूर देख लें कि कोई भी वैल्यू आपकी इक्वेशन में डिवाइड में बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। जैसे यहाँ चार डिवाइड बाय दो है, तो हम यहाँ चार को डिवाइड कर देंगे दो से, जिससे हमें दो मिल जाता है। बस अब आप इस इक्वेशन को या तो यूनिट डिजिट कॉन्सेप्ट या फिर डिजिट सम कॉन्सेप्ट से चुटकियों में निकाल सकते हैं साथियों। अब यहाँ भी आपको एक चीज का ध्यान रखना होगा कि कभी यूनिट डिजिट कॉन्सेप्ट लगाते हुए आपका आंसर माइनस में आ रहा हो, तब आप उसे 10 से माइनस करेंगे, और अगर डिजिट सम कॉन्सेप्ट लगाते हुए आपका आंसर माइनस में आए तब आप उसे 9 से माइनस करके लिखेंगे, नहीं तो आपका आंसर गलत हो जाएगा दोस्तों। चलिए तो सबसे पहले यूनिट डिजिट कॉन्सेप्ट कैसे लगाया जाता है इक्वेशन में वो समझिए आप। जिस तरह नाम से ही पता चल रहा है कि हम बस इक्वेशन की यूनिट डिजिट लेकर ही सॉल्व करेंगे। जैसे यहाँ 18 का 8 हमें मिलता है और इधर 2 और लास्ट में 5 दिए 15, यानी उसकी यूनिट डिजिट 5, जिससे अब हमारी इक्वेशन बनी 8 प्लस दो माइनस पाँच, जहाँ हमें मिलता है सिर्फ 5, यानी यही हुआ हमारा करेक्ट आंसर साथियों। उम्मीद करता हूँ आपको जरूर समझ आया होगा। चलिए अब देखिए कि इसी सवाल को हम डिजिट सम से भी कैसे सॉल्व कर सकते हैं। साथियों डिजिट सम लगाते हुए एक चीज समझिए आप कि जहाँ भी आपको 9 मिले, जैसे यहाँ 18 दिया गया है, जिसकी सारी डिजिट्स का जोड़ 9 होता है, इस तरह 9 प्लस का या माइनस का इक्वेशन में अगर हो तब आप उसे इग्नोर कर देंगे, यानी उसे आप 0 मान लेंगे। जैसे यहाँ 18 तो 0 हो जाएगा, आगे सिर्फ 2 और 5 दिए 15, यानी 15 में 1 और 5 का जोड़ 6 हमें मिलता है, जिससे हमारी इक्वेशन बनी 2 माइनस छः, जहाँ हमें मिला माइनस का 4, यानी हमें अब इसे 9 से माइनस करके लिखना होगा, जो मैंने आपको सिखाया, जिससे आप खुद देखें और समझें कि 9 से माइनस होने पर यहाँ हमें मिलता है 5, और यही हमारा करेक्ट आंसर भी था साथियों। मैं उम्मीद करता हूँ आपको जरूर समझ आया होगा। चलिए तो अब इसी पर अगला क्वेश्चन देखिए, ये आपकी स्क्रीन पर है। अब देखिए ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन लग रहा है क्योंकि कैलकुलेशंस काफी हैवी दी गई हैं यहाँ, लेकिन मेरे प्यारे साथियों आपको चिंता करने की कोई बात नहीं, हमें इसे यूनिट डिजिट या डिजिट सम लगाकर चुटकियों में निकाल सकते हैं। चलिए मेरे साथ सॉल्व करिए आप।
सबसे पहले हमने करेक्ट साइन को सवाल के हिसाब से समझा, अब यही हमने इक्वेशन में पुट करके करेक्ट इक्वेशन लिख ली, जिससे यहाँ आपको जो मैंने बताया था कि डिवाइड में कुछ नहीं होना चाहिए, इसलिए सबसे पहले हमने दो सौ बावन को 9 से भाग करा और हमें मिला 28। बस अब हम या तो इसमें यूनिट डिजिट या डिजिट सम में से कोई भी एक कॉन्सेप्ट लगाकर आंसर निकाल सकते हैं। चलिए तो सबसे पहले हम यूनिट डिजिट से सॉल्व करते हैं। अब आप देखिए यहां कि यूनिट डिजिट 8 और 5 मल्टीप्लाई होकर 40 देंगे, यानी यूनिट डिजिट पर 0 आएगा। और इसी तरह आगे भी माइनस दो और प्लस दो भी 0 ही होगा, जिससे साफ हो जाता है कि करेक्ट आंसर की यूनिट डिजिट में 0 जरूर होगा। अब आप अगर ऑप्शंस देखें तो यहां 200 हो जाता है हमारा करेक्ट आंसर। मैं उम्मीद करता हूं साथियों आपको जरूर समझ आया होगा। चलिए अब देखिए कि हम इसे डिजिट सम से किस तरह सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले तो 28 की दोनों डिजिट्स को जोड़ा हमने, जिससे हमें मिला 10, जो मल्टीप्लाई होगा 5 से और हमें मिलेगा सिर्फ 5। इसी तरह आगे 32 का जोड़ भी 5 हुआ और आगे 9 और 2 का जोड़ 2 ही होगा, यानी हमारे पास इक्वेशन आई 5 माइनस पाँच प्लस दो, जहां से हमें मिलता है सिर्फ 2। और ऑप्शंस में हमारा करेक्ट आंसर 200 यानी 2 हमें मिलता भी है, जो हमारा करेक्ट आंसर भी था साथियों। उम्मीद करता हूं आपको जरूर समझ आया होगा। चलिए अब एक और क्वेश्चन देखिए इसी पर, जहां अगर माइनस में यूनिट डिजिट आए तब कैसे करेंगे। अब यहां भी आपने मेरे साथ प्रैक्टिस करनी है। सबसे पहले वही जो साइन दिए गए हैं हमें उसे पुट करके करेक्ट इक्वेशन लिख लेते हैं। अब देखिए ये यहां 24 डिवाइड कर रहा है 360 को, जिसे हमने सबसे पहले डिवाइड करके लिख लेना है और हमें मिलता है 15। अब डिवाइड करने के बाद हम इसे या तो यूनिट डिजिट या फिर डिजिट सम कॉन्सेप्ट से सॉल्व कर सकते हैं साथियों। चलिए तो यूनिट डिजिट से देखिए पहले, जिससे यहां हमें 5 और 4 को मल्टीप्लाई करने पर 20 यानी यूनिट डिजिट 0 मिलता है और आगे माइनस आठ यानी हमें माइनस में टर्म मिली। और मैंने आपको बताया था कि यूनिट डिजिट कॉन्सेप्ट लगाते हुए माइनस में अगर टर्म आए तब हम उसे 10 से माइनस करके लिखेंगे, जिससे यहां हमें मिलता है 2, यानी ये साफ है कि हमारे करेक्ट आंसर की यूनिट डिजिट में 2 जरूर होगा, यानी ऑप्शन बी 82 हो जाता है हमारा करेक्ट आंसर। साथियों चलिए अब डिजिट सम से भी इसे सॉल्व करके देख लेते हैं। अब यहां आप देखें कि हमें पहले ही इक्वेशन में 9 मिल रहा है, 18 यानी इसका जोड़ 9 होगा। तो मैंने आपको बताया था कि 9 के लिए हम बस इसे 0 ही मानेंगे।
और बाकी की डिजिट्स को जोड़कर लिखने पर हमें मिलता है चार प्लस छः यानी दस। अब आप देखिए कि हमारे करेक्ट आंसर यानी बयासी का जोड़ भी दस ही था। मैं उम्मीद करता हूँ साथियों कि अब आप सब्सटीट्यूट वाले सवालों को बड़ी ही आसानी से सॉल्व कर पाएँगे। चलिए तो अब नेक्स्ट टाइप समझिए आप mathematical operation की, जहाँ साइन या वैल्यूज आपस में इंटरचेंज होती हैं। साथियों, ये सवाल आपकी स्क्रीन पर है, बहुत आसान और सिंपल सा सवाल, ताकि आप पहले कॉन्सेप्ट समझ जाएँ। यहाँ एक इक्वेशन दी गई है और हमसे पूछा गया है कि इन चार दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही होगा जहाँ साइन या वैल्यूज आपस में इंटरचेंज हो रही हों। दोस्तों, इस तरह के सवालों में आप सबसे पहले ये देखें कि सारे ही ऑप्शंस में सिर्फ प्लस की जगह मल्टीप्लाई और मल्टीप्लाई की जगह प्लस साइन इंटरचेंज हो रहा है, यानी आप बस बिना वैल्यू चेंज करे सवाल में दी गई इक्वेशन के सिर्फ साइन चेंज करके लिख देंगे इस तरह। अब आप अगर ध्यान से देखें तो आप यहीं से करेक्ट आंसर निकाल सकते हैं। यहां समझिए कि हमें इक्वल टू में तो सिर्फ 16 ही चाहिए और यहां अगर हम 6 को 2 से मल्टीप्लाई करें तो हमें 12 मिलता है और फिर उसमें 4 जोड़ दें तो यह 16 बन जाएगा। यानी ये साफ है कि 6 2 से मल्टीप्लाई होगा और फिर 4 प्लस होगा। अब आप यहां एक बहुत जरूरी बात और समझें कि जो भी दो वैल्यूज आपस में मल्टीप्लाई हो रही होती हैं वो कभी इंटरचेंज नहीं होती। वहीं प्लस या माइनस की टर्म्स आपस में इंटरचेंज जरूर होती हैं और इस चीज को साथियों आप कभी मत भूलना। चलिए तो इस हिसाब से अगर आप देखें तो यहां 4 और 2 मल्टीप्लाई में है, मतलब वो आपस में इंटरचेंज नहीं होंगे, जिससे हमारा ऑप्शन ए जहाँ 2 और 4 का इंटरचेंज दिया है वो कभी करेक्ट आंसर नहीं हो सकता है। अब आप आगे देखें तो हमने 6 और 2 को भी मल्टीप्लाई किया था करेक्ट आंसर के लिए, यानी ये भी आपस में इंटरचेंज नहीं होंगे, जिससे यहाँ ऑप्शन बी भी कैंसिल हो जाता है और लास्ट ऑप्शन डी कैंसिल ही होगा साथियों, क्योंकि बिना कोई साइन या वैल्यू चेंज किए करेक्ट आंसर नहीं आ सकता जो 16 दिया गया है इक्वेशन में। अब यहां से यह साफ हो जाता है कि हमारा करेक्ट आंसर जो बच गया वह ऑप्शन सी ही होगा। मैं उम्मीद करता हूं साथियों आपको जरूर समझ आया होगा। चलिए अब नेक्स्ट और थोड़ा अच्छे लेवल का सवाल देखिए। अब आप यहां भी एक इक्वेशन दी गई जिसके अगर हम साइन प्लस और मल्टीप्लाई से चेंज करके लिखें तो यहां हमें मिलता है चार मल्टीप्लाई बाय तीन।
जिससे साफ है कि तीन और चार आपस में इंटरचेंज नहीं होंगे, यानी हमारा करेक्ट आंसर ऑप्शन ए या ऑप्शन बी में से कोई एक ही होगा। अब आप अगर ध्यान दें तो यहां 12 को 3 से चेंज किया जाए तो वह 6 से पूरी तरह डिवाइड नहीं होगा, यानी यहां से यह समझा जा सकता है कि 12 तो यहां से चेंज नहीं हो सकता, यानी 6 और 4 ही आपस में चेंज हुए होंगे, क्योंकि 4 भी 12 को पूरी तरह भाग कर सकता है, तभी 21 आया होगा, जिससे हमारा करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाता है। मैं उम्मीद करता हूं साथियों कि अब आप इस तरह के ऐसे सवालों को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे, और थोड़ा दिमाग तो लगाना ही होगा दोस्तों। चलिए अब नेक्स्ट और लास्ट टाइप देखिए जो सबसे मुश्किल मानी जाती है, क्योंकि उसमें चार इक्वेशन देकर करेक्ट इक्वेशन पूछी जाती है, कुछ इस सवाल की तरह जो आपकी स्क्रीन पर है। और इस तरह का सवाल मैंने आपको इस वीडियो की शुरुआत में भी करके समझाया था। मेरे प्यारे साथियों, इन सवालों के तोड़ के लिए आपने बस सबसे पहले एक काम करना है, वो ये कि कौन सी दो वैल्यूज आपस में पूरी तरह भाग हो रही हैं उन्हें देखना है। जैसे यहां अगर आप देखें तो ये हैं सारे करेक्ट साइन सवाल के हिसाब से, जिसे आप यहां देखें और ध्यान से समझिए, प्लस का मतलब डिवाइड है, यानी हमारा करेक्ट आंसर जो भी होगा उसमें दो टर्म्स जो आपस में पूरी तरह भाग हो रही होंगी उनके बीच प्लस का साइन जरूर होगा। अब आप अगर ऑप्शंस देखना शुरू करें तो यहां देखिए ऑप्शन ए में 20 और 13 के बीच प्लस का साइन है और ये आपस में डिवाइड भी नहीं होते, जिससे ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। अब इस तरह नीचे देखिए तो यहां 3 और 5 के बीच प्लस का साइन है, लेकिन मेरे प्यारे साथियों 3 के आगे ध्यान से देखिए माइनस का भी साइन है 10 के बाद, और यहां माइनस का मतलब मल्टीप्लाई दिया गया है, यानी अगर हम देखें तो ये 10 मल्टीप्लाई बाय 3 बाय 5 होगा, जहां 5 से 10 पूरी तरह भाग हो जाएगा, जिससे ये हमारा करेक्ट आंसर हो सकता है दोस्तों। और इसी तरह आपने भी ध्यान रखना है इस तरह के सवालों को सॉल्व करते वक्त। अब आप अगर आगे बाकी के दोनों ऑप्शंस देखें तो उनमें कोई भी ऐसी टर्म पूरी तरह डिवाइड नहीं हो रही है, जिससे साफ हो जाता है कि हमारा करेक्ट आंसर ऑप्शन बी ही होगा। मैं उम्मीद करता हूं साथियों आपको जरूर समझ आया होगा। और इसी के साथ होता है आज का सेशन कंप्लीट। आप अपने व्यूज नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में एक और धमाकेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।